Hi everyone, I am Shashiraj Singh, welcome to my new blog. आज अपने इस ब्लॉग में I will cover the commercial property of Delhi location. Basically अभी तक मैंने जितने भी कमर्शियल आपको शेयर किए हुए हैं, मोस्ट ऑफ द प्रॉपर्टी वो नोएडा से रिलेटेड रिलेटेड थी। बट ग्रेजुअली uh, अभी जो और भी हम, हमारा एक्सपेंशन हो रहा है वर्किंग का, तो हमने दिल्ली की मल्टीपल रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी अब कवर कर रहे हैं। इसके अलावा बहुत सारे कमर्शियल भी, चांदनी चौक और Sadar Bazaar, ये बहुत सारे कमर्शियल अभी हम लोगों ने काफ़ी अच्छे वे में स्टार्ट कर दिया है। तो बेसिकली आज का जो ये ब्लॉग है वो दिल्ली के Sadar Bazaar लोकेशन की है। एक ऐसी लोकेशन जहाँ पर क्राउड्स की कमी नहीं है, जहाँ पर आपको रेंटल रिटर्न्स और एक आपने अगर कोई इन्वेस्टमेंट करे उससे रिटर्न्स की एक हंड्रेड परसेंट गारंटी, एक सेफ्टी सिक्योरिटी वाइज भी आप देख सकते हो, तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक ऐसी लोकेशन जहाँ पर आज के रेट में अगर वेल प्लान्ड कमर्शियल की बात करेंगे तो वहाँ पर इस कॉन्सेप्ट का काफ़ी लिमिटेड है। Now come to the point, this property is Devika Sadar Bazaar, location is Sadar Bazaar. Sadar Bazaar के लोकेशन में देविका ग्रुप ने ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया था, चूँकि अभी दिल्ली में रीडेवलपमेंट का काफ़ी प्लान चल रहा है। तो रीडेवलपमेंट के प्लान में क्या है कि जो पीपीपी मॉडल में पूरी डेवलपमेंट हो रही है, एमसीडी प्राइवेट डेवलपर को लैंड दे रही है, जो ओपन पार्किंग था उसको मल्टीपल मल्टी लेवल पार्किंग में कन्वर्ट कर रहे हैं, एंड कुछ फ्लोर्स उन्होंने स्पेसिफिक दे रखा है। आप इसमें कमर्शियल की कोई एक्टिविटीज कर सकते हो या रिटेल शॉप्स वगैरह आप ओपन कर सकते हो, एंड किसी को आप सेल आउट भी कर सकते हो construction कॉस्ट वगैरह निकालने के लिए। तो इस मॉडल में ओमेक्स को भी लैंड गई है, देविका ग्रुप को भी लैंड गई है, गैलेक्सी को भी लैंड गई है, तो सब अलग अलग लोकेशन में अपना वो काम कर रहे हैं। तो इस Sadar Bazaar की लोकेशन में जो लैंड गई है वो देविका ग्रुप को गई है। इसमें पूरा मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। लगभग ये सोलह सौ गज का प्लॉट प्लॉट साइज है एंड सिक्सटीन हंड्रेड स्क्वायर यार्ड में आपका इन्होंने जो कॉन्सेप्ट दे रखा है, नीचे आपकी पार्किंग है, फिर दो फ्लोर का कमर्शियल है, देन इसको उसके ऊपर पार्किंग है। तो कॉन्सेप्ट ये है कि Sadar Bazaar की लोकेशन में अगर आप पार्किंग की अवेलेबिलिटी की बात करेंगे तो काफ़ी लिमिटेड है, तो काफ़ी कमी वहाँ पर पार्किंग की। तो उसके हिसाब से इस इस देविका का जो Sadar Bazaar की ये जो लोकेशन है वो काफ़ी अच्छी होने वाली है। अब सोलह सौ गज़ के प्लॉट साइज में क्या है कि एक तो इन्होंने पार्किंग आपका मल्टी लेवल में आपका minus one, minus two, minus three का आपकी पार्किंग दे रखी है, फिर दो फ्लोर का कमर्शियल है, इस कमर्शियल में आपका retail space and food court और रेस्टोरेंट एरिया आता है। इसके ऊपर फिर अगेन दो फ्लोर की पार्किंग टोटल आ जाती है। तो ओवरऑल ये जो प्रोजेक्ट है जो देविका ग्रुप बेच रहा है वो लीज वाले कॉन्सेप्ट में बेच रहा है। तो दो फ्लोर का जो कमर्शियल है इसमें जो इन्वेस्टमेंट स्टार्ट होती है वो थर्टी लाख से स्टार्ट होती है। साइजेस की बात करूँ तो near by twenty square feet के आसपास का साइज़ मिल जाता है। इसके बाद आप मल्टीपल जितना बजट बढ़ाते जाओगे उसके अकॉर्डिंग इसमें इन्वेस्टमेंट स्टार्ट हो जाएगी। Thirty lakh, fifty lakh, sixty lakh, eighty lakh, one C R, three C R. तो इट्स अप टू यू कि आप लॉकेबल स्पेस देख रहे हो या फिर नॉन लॉकेबल स्पेस देख रहे हो। इसमें थर्टी लाख इन्वेस्टमेंट में डेवलपर का पूरा कॉन्सेप्ट क्या है कि जब तक ये हैंडओवर करेगा, लाइक इनके जो पोजेशन की डेडलाइन है वो मार्च अप्रैल 2023 की प्लानिंग है, तो अभी से लेकर अगले मार्च और अप्रैल तक आपको 12 परसेंट का श्योर रिटर्न है विथ बैंक गारंटी। इसमें आपका जो रिटर्न्स है वो डेवलपर अपने अकाउंट का चेक नहीं देगा, वो आपके बैंक साइड से ही आएगा। तो बैंक गारंटी एक बड़ा पॉजिटिव कह सकते हैं साइन है अगर आप रेंटल्स या रिटर्न्स डेवलपर से ले रहे हो तो। इसके अलावा जब आपका ये मार्च और अप्रैल में जब इसकी पोजीशन हो जाएगी तो अप्रैल एंड ऑनवर्ड्स ये आपको नाइन परसेंट का फिक्स्ड जो रेंटल्स होते हैं वो आपको शेयर करेंगे। अगेन वो भी एक बैंक गारंटी के तौर पर होगा। एंड पोस्ट थ्री इयर्स जो आपका रिटर्न्स है या जो रेंटल्स है वो रेवेन्यू शेयरिंग में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इट डिपेंड्स ऑन कि आप कौन से फ्लोर्स पर ले रहे हो, उसके अकॉर्डिंग उन्होंने एक रेशियो सेट किया हुआ है कि nine percent ten percent of total sale value वो शेयर करेंगे। अब इसमें जो दो फ्लोर है, ground and first floor, ground floor पे कुछ इनका रिटेल स्पेस है और कुछ इन्होंने बीकानेर वाला को ऑलरेडी स्पेस जो है ऑलरेडी लीज आउट किया हुआ है। इसके बाद अगर फर्स्ट फ्लोर की बात करेंगे तो फर्स्ट फ्लोर में केबल्स हैं, एक फूड चेन की काफ़ी बड़ी लीजिंग कंपनी है, तो मल्टीपल फूड ब्रांड्स को वो एक साथ ही एक सिंगल फ्लोर पर लेकर आएंगे। तो उसमें चाहे आप ग्राउंड फ्लोर लेते हो चाहे फर्स्ट फ्लोर, उसमें कॉस्ट का थोड़ा डिफरेंस आएगा कि पर स्क्वायर फीट जो कॉस्ट है थोड़ा डिफरेंस आएगा। और अगेन उसमें आपका पोजीशन के बाद जो आपकी तीन साल के बाद जो शेयरिंग भी है आपका, उसमें भी नाइन परसेंट टेन परसेंट, किसी में एक परसेंट कम है, किसी में एक परसेंट ज़्यादा है, तो लगभग लगभग सिमिलर है। कॉस्ट में थोड़ा डिफरेंस आपको मिलेगा, बट एश्योर्ड रिटर्न जो बारह परसेंट और नाइन परसेंट का है वो फिक्स्ड है। इधर यू परचेज ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर, ये आपकी चॉइस है, अकॉर्डिंग टू योर बजट आप इसमें प्लान कर सकते हो। तो अभी के रेट में बात करूँ तो फर्स्ट फ्लोर्स की अगर बात करेंगे तो लगभग twenty eight, twenty seven point nine five से इसकी कॉस्टिंग स्टार्ट होती है। और इसमें आप कोई प्रॉपर्टी परचेज करते हो तो twenty eight thousand per month का आपका वो रेंटल स्टार्ट हो जाएगा। एंड मार्च अप्रैल के बाद फिर आपका वो अगेन लगभग बीस हज़ार के आसपास के लीजिंग आपकी स्टार्ट हो जाती है। बट सब कुछ बैंक गारंटी है, लोकेशन अच्छा है, अगल बगल में आप देखो क्राउड्स की कभी कमी नहीं है। आप रैंडम भी आप Sadar Bazaar के लोकेशन में चले जाओ तो ऐसा आपको नहीं लगेगा कि यहाँ पर कल को कोई दूसरा कमर्शियल आ जाएगा तो रेंटल्स पे कहीं कोई इम्पैक्ट आना हो। Well planned well hygienic food वाला जो रेस्टोरेंट और फूड कोर्ट है पूरे Sadar Bazaar में आपको नहीं मिलेगा सारे, क्योंकि सौ डेढ़ साल सौ डेढ़ सौ साल पुरानी मार्केट है, तो बिल्कुल नॉर्मली जो दो तीन फ्लोर की स्टोरेज की बिल्डिंग होती है वैसा ही कॉन्सेप्ट आपको पूरे Sadar Bazaar में देखने को मिलेगा। So this is the best commercial. अभी न्यू दिल्ली का जो पूरा रीडेवलपमेंट हो रहा है आप देखोगे कि एक अलग ही लेवल हो, होने वाला है न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन का, साथ प्रपोजल उसका पास भी हो गया है, तो कहीं ना कहीं ये डेढ़ किलोमीटर के रेंज में आता है न्यू दिल्ली का, तो कहीं ना कहीं उसका भी बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा। तो मेरे हिसाब से छोटी investment with a sure return and lease guarantee in Delhi location अगर आप देख रहे हो तो this property can be best for you. छोटी इन्वेस्टमेंट एक अच्छा रिटर्न्स, आप लॉन्ग टाइम तक लॉन्ग लाइफ टाइम रेंटल्स की बात करें तो आपको इसमें मिल सकता है। सो, अगले ब्लॉग में फिर नेक्स्ट प्रॉपर्टी आपको मैं शेयर करता हूँ। अगर आपके कोई भी रिक्वायरमेंट जो मैं ब्लॉग शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि जो जो ऑप्शंस मैं शेयर कर रहा हूँ सारे मैं डील कर रहा हूँ इन properties में, तो कोई भी अगर आपको ऑप्शन इससे रिलेटेड कोई मैच करती हुई प्रॉपर्टी आपको लग रही है कि इस, इसको मुझे परचेज करना चाहिए, आप उसके लिए मुझे मुझे डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं। So see you in next blog, thanks.